आज हम देखेंगे दशमलव संख्याओं के व्यवकलन से संबंधित मिथ्या धारणा और साधारण गलतियाँ। मिथ्या धारणा, एक पेड़ की ऊंचाई नौ दशमलव तीन तीन छह मीटर है और दूसरे पेड़ की ऊंचाई सात दशमलव पाँच एक मीटर है। पता कीजिए इनकी ऊंचाई में कितना अंतर है। ऊंचाई में अंतर पता करने के लिए हमें नौ दशमलव तीन तीन छह मीटर से सात दशमलव पाँच एक मीटर का व्यवकलन करना होगा। यह व्यवकलन करने के लिए पहले नौ दशमलव तीन तीन छह को लिखा जाता है, फिर उसके नीचे दूसरी दशमलव संख्या को लिखा जाता है। लेकिन ऐसा करते समय बच्चे एक साधारण गलती करते हैं। वे अंकों की गिनती बराबर करने के लिए सात दशमलव पाँच एक को सात दशमलव शून्य पाँच एक इस प्रकार लिखते हैं। संक्षेप में कहे तो वे दशमलव बिंदु के तुरंत बाद शून्य रखते हैं। इस गलतफहमी के कारण इन छात्रों को व्यवकलन का परिणाम दो दशमलव दो आठ पाँच मीटर प्राप्त होता है, इसलिए ऑप्शन एक गलत है। यहाँ सात दशमलव पाँच एक में सात इकाइयाँ, पाँच दशांश और एक शतांश है, लेकिन शून्य रखने के बाद बनने वाली संख्या में सात इकाइयाँ, शून्य दशांश, पाँच शतांश और एक हजारवा है। दोनों का मान बराबर नहीं है, इसलिए इस संख्या में दशमलव बिंदु के तुरंत बाद शून्य रखना गलत है। सही समझ यह है कि हमें दशमलव संख्या के बाद यानी एक के बाद शून्य रखना चाहिए, जिससे कि संख्या के मान में कोई परिवर्तन ना हो। इस समझ के साथ व्यवकलन का सही परिणाम प्राप्त किया जाता है एक दशमलव आठ दो छह मीटर, इसलिए ऑप्शन दो सही है। अब आइए देखें दशमलव संख्याओं के संदर्भ में छात्रों द्वारा की जाने वाली कुछ साधारण गलतियाँ। इसे हम एक उदाहरण से समझेंगे। राहुल और राकेश ने एक परीक्षा में भाग लिया। परीक्षा में राहुल को अस्सी दशमलव एक प्रतिशत मार्क्स मिले और राकेश को उनासी दशमलव छह सात प्रतिशत मार्क्स मिले। तो राहुल और राकेश के प्रतिशत मार्क्स में कितना अंतर है? राहुल और राकेश के प्रतिशत मार्क्स में कितना अंतर है, यह पता करने के लिए बड़ी दशमलव संख्या यानी डेसिमल नंबर से छोटी दशमलव संख्या को घटाना होगा। कुछ बच्चे दशमलव संख्याओं की तुलना गलत प्रकार से करते हैं। वे समझते हैं कि उनासी दशमलव छह सात में चार अंक है, इसलिए यह संख्या अस्सी दशमलव एक से बड़ी है। इस समझ के साथ वे उनासी दशमलव छह सात से अस्सी दशमलव एक को घटाने की कोशिश करते हैं, जिसका परिणाम वे ज्ञात नहीं कर पाते।
कुछ बच्चे यह तो सही समझते हैं कि यहाँ अस्सी दशमलव एक से उनासी दशमलव छह सात को घटाना होगा, लेकिन वे शून्य के उपयोग से दोनों दशमलव संख्याओं में दशमलव बिंदु के बाद के अंकों की गिनती बराबर नहीं करते। वे यह समझ लेते हैं कि रिक्त स्थान से सात का व्यवकलन करने पर परिणाम सात ही आएगा, इसलिए परिणाम में वे सात लिखते हैं, फिर आगे का व्यवकलन करते हैं। यह भी गलत समझ है। कुछ बच्चे शून्य का प्रयोग कर दोनों दशमलव संख्याओं में दशमलव बिंदु के बाद के अंकों की गिनती बराबर कर लेते हैं, लेकिन घटाते समय वे बड़े अंक से छोटे अंक को घटाते जाते हैं। जैसे सात से शून्य का व्यवकलन सात लिखते हैं, छह से एक का व्यवकलन पांच लिखते हैं। यह भी गलत जवाब है। एक और साधारण गलती होती है कि बच्चे हासिल को नजरअंदाज करते हैं, जैसे यहाँ शून्य से सात का व्यवकलन नहीं हो सकता, इसलिए एक से हासिल प्राप्त किया जाता है, लेकिन एक को न घटाकर वैसा का वैसा रखा जाता है। इससे उन्हें ग्यारह दशमलव पाँच तीन परिणाम प्राप्त होता है, जो एक गलत परिणाम है। सही समझ है कि हमें अस्सी दशमलव एक से उनासी दशमलव छह सात का व्यवकलन करना होगा। इसके लिए हम एक के बाद शून्य रखेंगे, फिर हम निम्न प्रकार से व्यवकलन करेंगे। वीडियो रोककर इसे समझें। इससे हमें सही परिणाम प्राप्त होगा शून्य दशमलव चार तीन। तो आज हमने देखी दशमलव संख्याओं के व्यवकलन से संबंधित मिथ्या धारणा और साधारण गलतियां। दिया दिया दिया।